हलो फ्रेंड्स, OEME by Monica Cooking Channel में आपका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं पनीर समोसा हम डीफ्राय नहीं करेंगे, हम इसको बेक करने वाले हैं दोस्तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक आपने अगर मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब भी कीजिए तो चलिए रेसिपी स्टार्ट कर देते हैं सबसे पहले हम पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे गरम करने के लिए एकदम सिंपल और आसान तरीके से हम आज पनीर समोसा बनाने वाले हैं तेल गरम हो गया है, उसमें हमने थोड़ा सा जीरा और एक हरी मेर्च कट करके डाली है उसको हम अच्छे से फ्राइ करेंगे अभी तेल में हम शिमला मेज, टमाटर और प्याज बारिक कट किये होए डालेंगे उनको अच्छे से कूक होने देना है 2-3 मिनिट तक मीडियम आज पर हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए शिमला मेज, प्याज और टमाटर अच्छे से पक गए है इसमें हम डालेंगे पनीर ग्रेट करके हमने पनीर डाला है मैंने यहाँ पे अंदाजे से 100 ग्राम पनीर लिया है पनीर को भी हमें 3-4 मिनिट तक पकने देना है उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले पनीर कूक होने से पहले हम इसमें टेस्ट मेंकर मसाले डाल देंगे ताकि ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए पहले नमक डाल देते हैं स्वादा अनुसार थोड़ा सा जीरा पाउडर डालके पहले मिक्स कर लेते हैं पनीर समोसे के लिए हमने कुछ special मसाला डाला है जैसे कि पेरी-पेरी मसाला और mixed herbs ये दोनों कमबाइन करके हमने मसाला डाला है ये मसाले आड़ करने से समोसे को कुछ अलग ही flavor मिलता है ये इस तरह से समोसे की stuffing ready हो चुकी है अब हम समोसे के outer layer का preparation करते हैं इसके लिए हम लेंगे पहले 1 cup मैदा measuring cup से आप 1 cup ले सकते हैं उसमें हम 2 teaspoon तेल डालेंगे खाने वाला तेल इसमें थोड़ी से अजवाइन डालेंगे ताकि उसका स्वाद खिल के आए और फिर स्वाद अनुसार नमक अभी इन सब को हम पादी से मिलाएंगे इसका dough बनाते हैं वक्त आपको एक ध्यान रखना है कि इसका जो dough है वो ज़्यादा soft या ज़्यादा hard नहीं होना चाहिए उससे क्या होगा कि समोसे की जो outer layer है वो नरम पढ़ जाएगी या hard हो जाएगी देखे इस तरह से हमें इसको dough बनाना है आपको 10 मिनट तक इसको knead करना है ताकि ये properly इसका dough बने इस dough को हम 15-20 मिनट के लिए धक्के रखेंगे आप कपड़ा भी डाल सकते हैं इसके उपर लेकिन आपको ढखके रखना है 15-20 मिनट के लिए dough को rest करके 20 मिनट हो गया है इसका हम एक small portion लेंगे इसको रोटी की तरह ही पतला बेलना है दिखे इस तरह से हमने इसको बेल लिया है अभी इसके हम दो parts करेंगे दो parts में divide करने के बाद हम इसमें पनीर का stuffing करेंगे पनीर का filling करते वक्त आप ज़्यादा filling मत कीजेगा ताकि जब समों से bake होंगे तो वो कहीं से फटना जाए अभी ये सारे edges को सारे किनारों को हमें lock करना है आप पानी का हाथ लगा कर या दूद का हाथ लगा कर इन किनारों को lock कर सकते हैं इन किनारों को आपको अच्छे से lock करना पड़ेगा क्योंकि bake होते वक्त ये किनारे खुल जाते हैं तो अगर आप अच्छे से press करके lock करेंगे ये तो खुलेंगे नहीं इसी तरह से हम बाकी के समोसे भी ready कर लेंगे ये सारे समोसे बेक होने के लिए तैयार है लेकिन इसके पहले हम oil लगाएंगे उपर से मतलब brush से हम oil लगाएंगे जादा नहीं लगाना है सिर्फ हमें उन पे हलका सा brush से लगाना है तेल इन समोसों को अब baking plate पे रख देंगे इन समोसों को bake करने से पहले जिसमें भी हम bake करेंगे उसे थोड़ा सा preheat करना पड़ेगा 3-5 मिनिट के लिए कड़ाई preheat हो गई है इसमें हम baking plate रख देंगे समोसे बेक करने के लिए कम से कम 25-30 मिनिट लगेंगे 15 मिनट के बाद हमें समोसे की साइड को पलटना पड़ेगा ताकि वो दोनों तरफ से अच्छे से बेक हो जाए ये देखिए कड़ाई में भी पनीर के समोसे कितने अच्छे तरीके से बेक हो गये है सिर्फ एक बाद का ध्यान आपको रखना है कि 15 मिनिट के बाद समोसी की साइड को पलटना है ताकि दोनों तरफ से वो अच्छे से बेक हो जाए इन समोसों को आप वैसे भी खा सकते हैं या फिर इमली चटनी, ग्रीन चटनी या केचप के साथ एंजॉई कर सकते हैं आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा हम फिर मिलेंगे अगले रेसिपी के साथ तब तक हेल्दी रहे और हेल्दी खाईए